नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि आप अगर बीम ढलवा रहे हैं, चाहे वो ग्राउंड बीम हो, फ्लोर बीम हो या फिर दोस्तों प्लिंथ बीम हो, टाई बीम हो, कोई सा भी बीम हो दोस्तों, बीम की मजबूती को बढ़ाने के लिए जो हम लोग एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट देते हैं, जो extra steel देते हैं दोस्तों, उसको बांधने का तरीका क्या होता है, कहाँ पे बांधते हैं दोस्तों, कहाँ पे कौन सा जोन होता है। जनरली दोस्तों आप स्टील तो एक्स्ट्रा दे सकते हैं, लेकिन दोस्तों कहाँ पे स्टील एक्स्ट्रा देना चाहिए, कहाँ पे दोस्तों हमें extra steel नहीं देना है, ये चीज़ें आपको समझ होनी चाहिए। दोस्तों मान लीजिए एक कॉलम से दूसरे कॉलम की दूरी आप सबसे पहले मेजर करेंगे, ठीक है, और इस extra steel देने के लिए क्या करेंगे दोस्तों कि सबसे पहले उस दूरी को तीन बराबर हिस्सों में बांट देंगे। मतलब कि मान लीजिए एक के कॉलम से जो दूसरे कॉलम की दूरी है वो है बारह फीट, आप उसको तीन से डिवाइड कीजिए, तीन से भाग दीजिएगा दोस्तों, आ जाएगा चार फीट, ठीक है। अब दोस्तों चार चार फीट का आपका तीन यूनिट हो गया। अब दोस्तों एल बाई थ्री उसी को बोलेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले के ज़माने में देखते थे कि जो एल बाई थ्री यहाँ पे देखिए, ये जो कॉलम के नज़दीक में है दोस्तों, दोनों साइड में कॉलम के नज़दीक में है, उसमें दोस्तों जो ऊपर वाला सरिया है वहां पे दोस्तों हम एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट देंगे। मतलब कि एल बाई थ्री बाएं के तरफ और एल बाई थ्री दाहिने के तरफ एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट देंगे। किस तरह से देते हैं चलिए मैं आपको दिखाता हूं। पहले दोस्तों बेंटअप बार का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अभी वो चीज़ है जो है वो नहीं की जाती है। डायरेक्ट दोस्तों देख सकते हैं कि ऊपर वाले में आप देख सकते हैं जो दोस्तों कंप्रेशन जोन है उसमें आप देख सकते हैं कि कॉलम के बिल्कुल किनारे में दोस्तों आप देख रहे हैं कि एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट दिया गया है। अब दोस्तों जो नीचे वाला पार्ट होता है, जो टेंशन पार्ट होता है, ठीक है, एक ऊपर वाला हो गया कंप्रेशन पार्ट, नीचे वाला हो गया दोस्तों टेंशन पार्ट। तो दोस्तों टेंशन जोन में अगर बात कर लेते हैं तो जो बीच का एल बाई थ्री जगह बचा दोस्तों, मतलब कि कॉलम से चार फीट बाएं तरफ से छोड़ करके और कॉलम से दाएं तरफ चार फीट छोड़ करके दोस्तों जो बीच का जगह बचा वहां पर दोस्तों हम नीचे वाले यानी कि दोस्तों टेंशन जोन में क्या करेंगे कि हम एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे। जैसा कि चलिए मैं आपको जूम करके दिखाता हूं कि आखिरकार ये चीज़ें किस तरह से की जाती है और कहां पर दोस्तों एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट दिया जाता है। एक कंफ्यूजन और मैं इस वीडियो के माध्यम से दूर करना चाहता हूं दोस्तों, अगर दो अलग-अलग डाया के स्टील आपको इस्तेमाल करने हैं बीम में, तो आपको क्या करना है कि जो मोटा वाला स्टील रहेगा, ग्रेटर डाया वाला स्टील रहेगा दोस्तों, उसको हमेशा नीचे यानी कि टेंशन जोन में देना है और ऊपर में दोस्तों एक स्टेप कम वाला डाया रहेगा, मतलब लोअर डाया रहेगा दोस्तों, तो भी आपका काम चल जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं कि बीच में जो एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट है नीचे तरफ देते हैं यानी कि टेंशन जोन में, और ऊपर में कंप्रेशन जोन में देख सकते हैं दोस्तों कि कॉलम के किनारे एल बाई थ्री दिया हुआ है।
अब दोस्तों कोई दिक्कत है, कोई सवाल है, कोई सुझाव है या फिर इस वीडियो से कोई पॉइंट आपको समझ में नहीं आता है, बेहिचक कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, अपना आंसर लीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद।